स्वागत है आपका हमारे चैनल Naval IT Studio में। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्लास। तो आज का जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, यूनिक्स के फाउंडर कौन है? यूनिक्स के फाउंडर कौन है? डेनिस रिची, केन थॉम्पसन, बॉथ या फिर लिनस टॉरवाल्ड्स। तो यूनिक्स जो है क्या एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। यूनिक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम है और यूनिक्स जो है कि शुरुआत में एक ऑपरेटिंग सिस्टम था जो, और उसी का प्रतिरूप के रूप में आपका लाइनक्स लॉन्च हुआ था। यूनिक्स का प्रतिरूप है लाइनक्स, ठीक है। तो यूनिक्स के फाउंडर कौन है? डेनिस रिची, केन थॉम्पसन दोनों। ये दो, इन दोनों लोगों ने मिलकर के यूनिक्स जो है लॉन्च किया था। और लिनस टॉरवाल्ड्स जो है कि लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के फाउंडर हैं, ठीक है। तो यूनिक्स के फाउंडर डेनिस रिची और केन थॉम्पसन दोनों हैं, ओके। तो सी नंबर करेक्ट होगा उपर्युक्त दोनों, ठीक है। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे, जो कि है किसी Computer को स्टार्ट या फिर रीस्टार्ट करना क्या कहलाता है? किसी Computer को स्टार्ट करना या फिर रीस्टार्ट करना क्या कहलाता है? ए नंबर ऑप्शन है बूटिंग, बी नंबर ऑप्शन है प्रोग्रामिंग, सी नंबर ऑप्शन है ऑन और डी नंबर ऑप्शन है ऑफ। तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसके लिए कि अगर कोई Computer उसको स्टार्ट करते हैं या फिर रिस्टार्ट करते हैं तो उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो वो होता है बूटिंग। क्या होता है? बूटिंग होता है। बूटिंग की प्रक्रिया होती है जिसमें हम Computer को ऑन करते हैं, स्टार्ट करते हैं। प्रोग्रामिंग में होता है कि सॉफ्टवेयर का निर्माण करना, प्रोग्रामिंग कोडिंग करके किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में कोडिंग करके प्रोग्राम को लॉन्च करना आपका प्रोग्रामिंग होता है, लेकिन बूटिंग Computer को ऑन करने की प्रक्रिया होती है। <coughs> फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे, जो कि है यूटीआर का पूर्ण रूप क्या है? यूटीआर का फुल फॉर्म क्या होता है? Unit transaction reference number, unique transaction reference number, unique transaction research number या फिर डी नंबर ऑप्शन नन, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? यूटीआर का पूर्ण रूप क्या होता है? देखिए यूटीआर क्या होता है? यूनिक ट्रांजैक्शन रेफरेंस नंबर। क्या होता है? Unique transaction reference number option correct होगा, जो कि आपका B number option question number three का बी नंबर जो ऑप्शन है यूनिक ट्रांजैक्शन रेफरेंस नंबर, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। तो चलिए फिर हम बढ़ते हैं इसके साथ नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि है क्वेश्चन नंबर फोर। पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए निम्न में से कि, किसकी आवश्यकता नहीं होती है? ए नंबर ऑप्शन है PAN card, B number option है account number, C number option है बेनिफिशरी नेम और डी नंबर ऑप्शन है अमाउंट। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? तो हम बात करें अगर पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए, तो पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए निम्न में से कौन आवश्यक नहीं है? तो अगर हम पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो उसके लिए अकाउंट नंबर होना तो अति आवश्यक है, साथ में जिसको हम रुपए ट्रांसफ़र करें तो उसका नाम भी होना चाहिए और साथ में अमाउंट कितने रुपए ट्रांसफ़र करना है।
तो इन तीनों की आवश्यकता होती है, लेकिन पैन कार्ड कोई जरूरी नहीं होता। पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए पैन कार्ड की आवश्यकता नहीं होती है। क्वेश्चन नंबर फोर का ए नंबर जो ऑप्शन है पैन कार्ड, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, डिजीलॉकर किससे जुड़ा हुआ है? डिजीलॉकर किससे जुड़ा हुआ है? तो ए नंबर ऑप्शन है पैन कार्ड, पैन होता है परमानेंट अकाउंट नंबर। और D number B number option है आईडी कार्ड, सी नंबर ऑप्शन है आधार कार्ड और डी नंबर ऑप्शन है नन, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? डिजीलॉकर किससे जुड़ा होता है? तो देखिए जो डिजीलॉकर है, डिजीलॉकर को हम डिजिटल लॉकर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डिजिटल लॉकर। और ये जो है कि हमारे आधार कार्ड से जुड़ा होता है। ये हमारे आधार कार्ड और मोबाइल नंबर दोनों से जुड़ा जुड़ा होता है। और डिजीलॉकर पर हम अपने दस्तावेजों को जो है कि फ़ोन का फ़ोटो जो है कि रखते हैं। और डिजीलॉकर पे जो भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं, डिजीलॉकर पे जो वेरीफाइड डॉक्यूमेंट होते हैं वे आईटी एक्ट के तहत बिल्कुल हार्ड कॉपी की तरह माने जाते हैं। तो फाइव का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट है, आधार कार्ड। फिर क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्न में से किसके द्वारा पॉकेट वैलेट ऐप लॉन्च किया गया था? ए नंबर ऑप्शन है H D F C, B number option है S B I, C number option है आई सी आई सी आई और डी नंबर ऑप्शन है सी बी आई यानी सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। तो जो पॉकेट वैलेट ऐप था वो किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? तो वो आपका लॉन्च किया गया था आई सी आई सी आई बैंक के द्वारा। क्वेश्चन नंबर सिक्स का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट है, आई सी आई सी आई के द्वारा पॉकेट वैलेट ऐप लॉन्च किया गया था। सिक्स का सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, आई सी आई सी आई। ओके, फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पर, जो कि है निम्न में से प्रेजेंटेशन को दिखाने वाला डिवाइस कौन सा है? प्रेजेंटेशन दिखाने वाला डिवाइस कौन सा होता है? ए नंबर ऑप्शन है मॉनिटर, बी नंबर ऑप्शन है स्पीकर, सी नंबर ऑप्शन है प्रोजेक्टर और डी नंबर ऑप्शन नन, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा कि इनमें से प्रेजेंटेशन को दिखाने वाला डिवाइस कौन सा? अगर आपको कोई प्रेजेंटेशन दिखाना होता है तो किसका इस्तेमाल करते हैं, किसके द्वारा लोगों को दिखाते हैं? तो देखिए अगर हमें कोई प्रेजेंटेशन दिखाना होगा लोगों को, तो बहुत सारे लोगों को अगर दिखाना हो तो हम छोटे से Computer के मॉनिटर पर तो दिखाएंगे नहीं, हम उसको दिखाएंगे प्रोजेक्टर के द्वारा बड़े से पर्दे पर। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सी नंबर जो ऑप्शन है प्रोजेक्टर, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। प्रोजेक्टर के द्वारा जो प्रेजेंटेशन को दिखाया जाता है प्रोजेक्टर पर। ओके, तो सेवन का सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। तो चलिए फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ हम फिर अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो क्वेश्चन नंबर एट है हमारा, इंस्टाग्राम के फाउंडर कौन है? इंस्टाग्राम के फाउंडर बताना कि कौन है। तो ए नंबर ऑप्शन है Mark Zuckerberg, B number option है केविन सिस्ट्रोम और सी नंबर ऑप्शन है जॉन कुम। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? इंस्टाग्राम के फाउंडर कौन है? तो देखिए, इंस्टाग्राम एक सोशल साइट है जिस पर कि हम इमेजेस और वीडियो पोस्ट करते हैं। तो इंस्टाग्राम के फाउंडर कौन है? तो इंस्टाग्राम के फाउंडर है केविन सिस्ट्रोम। केविन सिस्ट्रोम इंस्टाग्राम के फाउंडर हैं, जबकि मार्क जुकरबर्ग Facebook कंपनी के फाउंडर हैं। और Facebook जो कंपनी है, Facebook की स्थापना हुई थी चार फरवरी 2004 को। चार फरवरी 2004 को Facebook की स्थापना हुई थी। और जॉन कोम जो है, जॉन कोम आपके व्हाट्सएप के फाउंडर हैं। ब्रायन एक्टन और जॉन कोम ने मिलकर के सन 2009 में व्हाट्सएप की स्थापना की थी। उसके बाद जो है कि व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम ये सभी जो है कि ये आपके Facebook के कंपनियां हो गई हैं। Facebook ने इन सबको खरीद लिया है, ठीक है। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। तो क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा, निम्न में से प्रथम ग्राफिकल ब्राउजर कौन सा है? प्रथम ग्राफिकल ब्राउजर बताना है कि इनमें से कौन सा होगा। ए नंबर ऑप्शन है Netscape Navigator, B number option है W W W, C number option है मोजाइक और डी नंबर ऑप्शन नन, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा कि पहला ग्राफिकल ब्राउजर कौन सा है? नेटस्केप नेविगेटर है कि डब्लू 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 है या फिर मोजैक है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? तो पहला ग्राफिकल ब्राउजर कौन सा है? मोजैक, ठीक है। अगर पहला ब्राउजर कहा जाए तो W W W world wide web है, लेकिन ग्राफिकल की बात की जाए तो मोजैक होगा। तो नाइन का सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे। जो आर टी जी एस में जो ट्रांजैक्शन नंबर होता है वो कितने डिजिट का होता है? आर टी जी एस होता है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। तो इसके द्वारा जो भी हम ट्रांजैक्शन करते हैं तो ट्रांजैक्शन का जो नंबर होता है वो कितने डिजिट का होता है? ट्वेल्व डिजिट का, सिक्सटीन डिजिट का, ट्वेंटी टू डिजिट का या फिर एटीन डिजिट का। तो आर टी जी एस अगर आप रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट करते हैं तो इसका जो ट्रांजैक्शन नंबर होगा वो ट्वेंटी टू डिजिट का होगा। क्वेश्चन नंबर टेन का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट है ट्वेंटी टू। ओके, फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन पे, जो कि है राइटर में टेबल के सिलेक्टेड कॉलम की चौड़ाई को कम करने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? ए नंबर ऑप्शन है alt plus control plus right arrow, B number option है alt plus right arrow, C number option है alt plus insert plus right arrow और डी नंबर ऑप्शन है आल्ट प्लस लेफ्ट एरो। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? तो राइटर में टेबल के सिलेक्टेड कॉलम की चौड़ाई को कम करने के लिए किसका इस्तेमाल करेंगे? तो इसके लिए होता है आल्ट प्लस लेफ्ट एरो होता है। आल्ट प्लस लेफ्ट एरो दबाने पर सिलेक्टेड कॉलम की चौड़ाई कम होती है। तो इलेवन का डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा।
चलिए फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है जो कि है एक्सेस टाइम क्या होता है। तो अगर हम इंटरनेट पर कोई भी जानकारी सर्च करते हैं तो वहाँ पे आपका एक होता है एक्सेस टाइम। तो एक्सेस टाइम क्या होता है? ए नंबर ऑप्शन है seek time, B number option latency time और सी नंबर ऑप्शन है seek time plus latency time और डी नंबर ऑप्शन नन, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? एक्सेस टाइम और क्या होता है? तो देखिए जो आपका एक्सेस टाइम होता है ना, एक्सेस टाइम जो होता है वो सीक टाइम और लेटेंसी टाइम दोनों का योग होता है, ठीक है। यानी कि किसी जानकारी को सर्च करने में लगा समय और जानकारी को सर्च करने में अगर कोई देरी हुई है तो वो आपका लेटेंसी होता है, डिले। रिजल्ट को शो करने में जो डिले होता है उसको हम लेटेंसी टाइम बोलते हैं। तो लेटेंसी टाइम और सीक टाइम जानकारी को सर्च करने में जो लगा समय दोनों को जोड़ करके जो होता है वो एक्सेस टाइम होता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं इसी के साथ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, जो कि है ईमेल को डिलीट करने के बाद उस ईमेल को हम कहाँ पर देख सकते हैं। ए नंबर ऑप्शन है स्पैम, बी नंबर ऑप्शन है ट्रैश, सी नंबर ऑप्शन है इनबॉक्स और डी नंबर ऑप्शन है नन, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा कि ईमेल को डिलीट करने के बाद उस ईमेल को हम कहाँ पर देख सकते हैं, स्पैम में, ट्रैश में, इनबॉक्स में या फिर कहीं नहीं। तो ईमेल को डिलीट करने के बाद हम उसे कहाँ पर देख सकते हैं, उसको हम देख सकते हैं ट्रैश में। अगर कोई ईमेल डिलीट कर दिया तो आपका ट्रैश में चला जाता है और ट्रैश में वह तीस दिनों तक रहता है और जब तीस दिन पूरे हो जाते हैं तो क्या होता है, ऑटोमेटिक वहाँ से भी डिलीट हो जाता है, ठीक है। और हम चाहें तो तीस दिन से पहले भी ट्रैश को खाली कर सकते हैं। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की ओर। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है ई सी आई का पूरा नाम क्या है? Electronic commerce indicator, electric commerce indicator, electric conduct interface या फिर डी नंबर नन, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसमें सेलेक्ट कीजिए। करेक्ट आंसर क्या है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन के लिए। तो दोस्तों आज जो है कि केवल फिफ्टीन क्वेश्चन ही होंगे, क्योंकि जो है आज question complete twenty five question type नहीं हो पाया और समय की थोड़ी समस्या हो गई आज। तो आज केवल फिफ्टीन क्वेश्चन हैं, बाकी नेक्स्ट से आपको ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन ही मिलेंगे। तो डेली आप लोग शाम को आठ बजकर पंद्रह मिनट पर क्लास को ज्वाइन करें और अपनी ट्रिपल सी की तैयारी बहुत अच्छे तरीके से करते रहें और जो भी क्वेश्चन बताए जाते हैं उनको आप कॉपी में नोट भी कर सकते हैं और उनको प्रिपेयर कर लीजिए, जिससे कि जब भी अगर एग्जाम में अगर आपके कहीं ये सब क्वेश्चन मिल जाएँ तो आपसे बिल्कुल एक भी क्वेश्चन मिस ना हो और आप बिल्कुल अच्छे से कर पाएँ, ठीक है। तो यहाँ पे ई सी आई का जो फुल फॉर्म होता है क्या होता है, electronic commerce indicator. Question number fourteen का ए नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स इंडिकेटर जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट है।
चलिए फिर हम बढ़ते हैं इसके साथ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, Computer स्टार्ट होने पर कौन सी फाइल ट्रांसफ़र होती है? तो ये तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन पूछ दिया गया है कि Computer जो स्टार्ट होता है, Computer जब स्टार्ट होता है तो उस समय कौन सी फाइल ट्रांसफ़र होती है। ए नंबर ऑप्शन है डॉक्यूमेंट्स, बी नंबर ऑप्शन है सिस्टम फाइल्स, सी नंबर ऑप्शन है प्रोग्राम फाइल्स और डी नंबर ऑप्शन है ऑपरेटिंग सिस्टम। तो Computer के स्टार्ट होने पर कौन सी फाइल ट्रांसफ़र होती है, इसका सेलेक्ट कीजिए करेक्ट आंसर क्या होगा। तो जब Computer स्टार्ट होता है तो उसमें कौन सी फाइल ट्रांसफ़र होती है, उस समय जो फाइल ट्रांसफ़र होती है उसको हम बोलते हैं सिस्टम फाइल्स। Computer के ऑन होने पर सिस्टम फाइल्स ट्रांसफ़र होती हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन के लिए जो बी नंबर ऑप्शन है ना, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। तो दोस्तों इस तरीके से आज के हमारे फिफ्टीन क्वेश्चन कंप्लीट हुए। आज जो है केवल फिफ्टीन क्वेश्चन ही होंगे और बाकी नेक्स्ट डे से आपको ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन मिलते थे, वैसे ही आपको ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन से मिलेंगे। आज जो है सिर्फ केवल आपके फिफ्टीन क्वेश्चन ही हैं, ठीक है। और दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल Naval IT Studio को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल Naval IT Studio को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे जब भी कोई नया वीडियो अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आपसे कोई भी क्लास मिस ना हो और आप अपने एग्जाम में बेहतर से बेहतर रिजल्ट हासिल कर सकें। ओके फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट डे और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के साथ।